अनुपम खेर ने 33 की उम्र में निभाया था राजेश खन्ना के ससुर का रोल, फोटो शेर कर बताया किसा बलेवुड में अनुपम खेर ने एक शांदार सफर त्रे किया है 64 की उम्र में भी वो लगातार फिल्मों में काम कर रहे हैं इसके अलावा वो सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं अनुपम अक्सर फिल्मों से जुड़ी पुरानी तस्वीरों को शेर कर यादें ताजा करते हैं हाल ही में अनुपम ने एक ऐसी ही तस्वीर शेर की अनुपम ने यह चोप्रा की फिल्म विजय की शूटिंग के दौरान की एक फोटो शेर की इस फोटो में अनिल कपूर, रिशी कपूर, हेमा मालिनी, राजेश खना और मिनाक्षी शेशादरी समेत कई लोग नज़र आ रहे हैं अनुपम खेर ने इस पुरानी फोटो के जरिये हैरान करने वाली बात बताई, उन्होंने लिखा यश चोप्रा की फिल्म विजय के दौरान की ग्रूप फोटो, उस समय मैं तैंती साल का था मैंने हेमा मालेनी के पिता, राजेश खना के ससुर और अनिल कपूर के दादा का किरदार निभाया था मूल रूप से मेरी भूमे का भारतिय सिनिमा के सच्चे अभिनेता द्वारा निभाय जानी थी अनुपमखेर के इस ट्वीट पर लोग खूब कमेंट कर रहे हैं और अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं विजय 1988 में आई रोमांटिक एक्शन फिल्म थी इस फिल्म से मशूर गायक मुकेश के पोते नील नितीन मुकेश ने मत और चाइल्ड एक्टर डेब्यू किया था उन्होंने रिशी कपूर के किरदार के बचपन वाले हिस्से को निभाया था अनुपम खेर की हाल ही में फिल्म होटेल मुंबाई रिलीज हुई है यह फिल्म 29 नवंबर को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी यह फिल्म मुंबाई पर हुए 26 ग्यारह आतं की हमले पर बनी है फिल्म में अनुपम एक शिप के किरदार में है